मुंगेर में कर्तव्य हींता के आरोप में 27 पुलिस हधिकारियों को एसपी ने किया निलंबित। बिहार पुलिस मुख्याले ने 6 महापर में विधी व्यवस्था संधारन के उद्देश्य से 49 प्रशिक्षू अवर निरीक्षक को भीजा गया था मुंगेर। एसपी ने दी जानकारी मुंगेर से इस वक्त बड़ी खबर आ रही है जहां मुंगेर एसपी जगुनाथ रैडडी जला रैडडी ने बड़ी कारवाई करते हुए 27 प्रशिक्षू पुलिस अवर निरीक्षक को निलंबित कर दिया है। एसपी के द्वारा इतनी बड़ी कारवाई करने के बाद पुलिस पदाधिकारी के अलावा पुलिस जवानों में हरकंप मचा हुआ है। वही एसपी जगुनाथ रैडडी जला रैडडी ने बताया कि बिहार पुलिस मुख्यालय पतना का पत्र संख्या 451 बल 14 नवंबर को बिहार पुलिस अकादमी राजगीर में प्रशिक्षन प्राप्त करने वाले कुल 49 प्रशिक्षन पुलिस अवर निरीक्षक को छट पर् प्रशिक्षन को लेकर मुंगेर जिला में प्रतिनी उप्ती किया गया था उप्त निर्देश के आलोक में 16 नवंबर को सभी प्रशिक्षन पुलिस केंद्र मुंगेर में योगदान किया योगदान करने वाले सभी प्रशिक्षु पुलिस अवर निरीक्षक को रक्षित का गया था वह वहाँ पर नहीं पहुंचे जिस कारण छाट पर्व जैसे महत्वकून पर्व के अवसर पर विधी व्यवस्था संधारन ड्यूटी में ससमय अपने करतव या पर योगदान नहीं करने के आरोप में कुल 27 प्रशिक्षन पुलिस अवर निरीक शिक को निलंबित कि गया है उसके लिए राजजीर अकाडेमी में प्रशिक्षन में तैना था इनका डूटी यहां मुगर पुलिस में दिया गया था यह लोग परसो रात में आया था और कल इनको डूटी बाटा गया था कल से यह लोग गायव है और बिना बताए यह लोग अपने घर चले गए बिना सूचना है थाने में जॉइन नहीं कि इसलिए इनको 27 लोग प्रशिक्षू अवर निरिक्षक है इनको निलंबित कर दिया गया है और विबागी कारवाई स्टाट करेंगे कि इसे को जिकारन पूछा भी कियाएगा और डिपार्टमेंटल प्रशिडिंग स्टाट किया जाएगा है यहां वो लोग का डूटी लगा है उसी जो डूटी के क्रमें लोग आये थे हमारे मुंगेर पुलिस के जिला बल के लोग है और यह लोग परसों से गायव है और का आज लोग जब कर वाई वह तो बाज आकर कुछ लोग जाइन कर रहे हैं देरे देरे ने सब्सक्राइब